नमस्कार घमासान हेल्थ में आपका स्वागत है आज हम आपको बताते हैं दल्य की बर्फी कैसे बनाते हैं दल्य की बर्फी बनाने के लिए 150 ग्रम गेहु का दल्य लीजिए उसके अलावा 300 ग्राम दूद, 100 ग्राम घी, 250 ग्राम मावा, 250 ग्राम चीनी, 15 काजू कटे हुए, 1 चमच शेरोंजी, 7 पिस्ता कटा हुआ, और 1 चुटकी इलाइची पाउडर दल्य की बर्फी बनाने के लिए एक पैन में 3 चमच घी डाले और उसमें दल्या डालकर गोल्डन ब्राउन होने तक उसे बून ले, इसके बाद पैन को आज से उतार कर अलग रखते, एक मोटे पैनते वाली कड़ाई गैस पर चड़ाए और उसमें दूद उबाले, जब दू 15 मिनिट के बाद दूद सूप जाएगा, अब धीनी आज पर इसमें मावा, चीनी, इलाइची पाउडर, काजू, चिरोंजी और पिस्ता डाल दे, दियान रखे इस दल्या और दूद के मिश्रण में मावा दूद सूपने के बाद ही डाले, नहीं तो इसका सुआत फीका प फिलाए, अब यह मिश्रण धंडा हो जाए, तब इसे बर्फी के आकार में काट ले, उपर से बारिक पिस्ता गतरन डाल दे, इसी तरह आपका दल्या की बर्फी तयार हो चुकी है, नमस्कार दोस्तो, अगर आपने अभी तक हमें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, त साइड में बैल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे घमासान से जोड़ी हर ताजा अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुँचे,